हेलो ट्रेडर्स, तो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है और एक नए लर्निंग वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मार्केट में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और साथ ही साथ कैंडलस्टिक पैटर्न की भी बात करेंगे। तो आज हम लोग यहाँ लाइव मार्केट में एनालिसिस करने वाले हैं कि कितना काम करता है सपोर्ट रेजिस्टेंस और कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कैंडलस्टिक पैटर्न्स की। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास nifty फिफ्टी का चार्ट लगा हुआ है और ये आज का बड़ा सा फिफ्टीन मिनट का कैंडल आप देख पा रहे हैं। यहाँ से मार्केट ओपन होकर अपसाइड की ओर मूव किया और ये प्रीवियस डे के हाई के आसपास से रिजेक्शन लेके वापस डाउन साइड की ओर मूव किया है। ये जो आप हैमर कैंडल देख रहे हैं जहाँ पे टॉप पे बना हुआ है, ये कल के प्रीवियस डे का जो रेंज था, हाई था, उसी के आसपास से ये डाउन साइड की ओर मूव किया है और सपोर्ट भी लिया है। तो कल का जो रेजिस्टेंस था उसी के ऊपर आके ये सपोर्ट का काम किया है। तो आपको पता ही होगा कि जो प्रीवियस डे का रेजिस्टेंस होता है वो नेक्स्ट डे सपोर्ट की तरह वर्क करता है। यही चीज़ अगर हम banknifty के चार्ट में भी एनालिसिस करने की कोशिश करें तो ये प्रीवियस डे के हाई के आसपास से रिजेक्शन लेके ये वापस आ रहा है और जो कल का रेजिस्टेंस था उस पर आके यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है। तो इस तरह से सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो अगर आप भी एक intraday ट्रेडर हैं तो आपको सबसे पहला काम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करना है, तभी जाके आप मार्केट में सस्टेन कर पाएंगे। अदरवाइज़ आप फॉल्स ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पे फंस जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए कितना अच्छा वर्क किया है ये सपोर्ट। कल का जो रेजिस्टेंस था वो सपोर्ट की तरह से प्रॉपर वर्क कर रहा है और यहाँ से मार्केट सपोर्ट लेके अपसाइड की ओर मूव कर रहा है। ये सपोर्ट रेजिस्टेंस अगर आप ड्रॉ करना सीख जाते हैं तो ये दुनिया के किसी भी चार्ट में काम करेगा, nifty फिफ्टी या banknifty में ही सीमित नहीं है। चलिए उदाहरण के तौर पे हम लोग यहाँ पे एक स्टॉक ले लेते हैं, उसका यहाँ पे चार्ट लगा लेते हैं। हमने यहाँ पे बंधन बैंक का चार्ट लगा लिया है और बंधन बैंक काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है। पिछले कई दिनों से इस लेवल पे आके ये सपोर्ट ले रहा था और आज इसने ब्रेकडाउन करके डाउन साइड की ओर मूव किया और ये नीचे की ओर मूव करता हुआ जाके सीधा सपोर्ट ले रहा है एक प्रीवियस डे के रेंज में। जी हाँ, ये जो आप रेंज देख रहे हैं जो मैंने क्रिएट किया है, ये प्रीवियस डे का एक रेंज है। यहाँ पे काफ़ी बार प्राइस कंसोलिडेट किया है और यहाँ से सपोर्ट लेके अपसाइड की ओर मूव किया है। तो जस्ट वहीं से अभी भी देखिए ये रिजेक्शन आ रहा है मार्केट में और ये अपसाइड की ओर ट्रेंड कर सकता है। तो इस तरह से सपोर्ट रेजिस्टेंस हर चार्ट में काम करता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको भी ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.